दोस्तों अगर आप भी YouTube videos में किसी भी प्रकार के म्यूजिक का यूज करना चाहते हो, चाहे वो Bollywood म्यूजिक हो, हॉलीवुड म्यूजिक हो या फिर तमिल बंगाली किसी प्रकार का भी म्यूजिक हो, वो भी विदाउट copyright claim या फिर विदाउट copyright strike के। दोस्तों जब भी हम किसी भी वीडियो में कोई भी सॉन्ग, किसी भी म्यूजिक का यूज करते हैं और यूट्यूब पर अपलोड करते हैं तो हमारी वीडियो पर copyright claim या फिर चैनल पर copyright strike आ जाता है। तो दोस्तों अब आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा लीगल तरीका बताने वाला हूं, एक ऐसा लीगल मेथड बताने वाला हूं जिसका अगर आप सही से यूज करते हो तो आप अपनी वीडियो में किसी भी प्रकार के म्यूजिक का यूज कर सकते हो। आपकी वीडियो पर कोई भी copyright claim या फिर चैनल पर कोई भी copyright strike नहीं आएगा। तो इसलिए दोस्तों हमेशा की तरह आज की ये वीडियो भी इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ नॉलेजफुल होने वाली है। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर इस प्रकार की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियोज लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं उस इंटरेस्टिंग लीगल मेथड के बारे में जिसका यूज कर कर आप अपनी वीडियो में किसी भी प्रकार के म्यूजिक का यूज कर सकते हो, वो भी विदाउट copyright claim या फिर विदाउट copyright strike के। दोस्तों इस समय shortsvideo का एक ट्रेंड चल रहा है। आप किसी भी सोशल साइट प्लेटफॉर्म को ले लीजिए, सभी पर shortsvideo को काफी ज्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है। चाहे आप फेसबुक को ले लीजिए, Instagram को ले लीजिए या फिर यूट्यूब को ले लीजिए। इसके पीछे रीजन ये भी है, अगर हम कंपेयर करें लॉन्ग वीडियो से shortsvideo को, तो shortsvideo जल्दी वायरल हो जाती है और ट्रेंडिंग सेक्शन में जल्दी चली जाती है। वहीं पर लॉन्ग वीडियो पर व्यूज कम आते हैं, लॉन्ग वीडियो इतनी जल्दी वायरल नहीं होती। इसके पीछे एक बड़ा कारण यह भी है, यूट्यूब द्वारा shorts YouTube channel को मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल करना। अब लोग shortsvideo बनाकर भी यूट्यूब से पैसे कमाने लगे हैं। अगर आप अपनी shortsvideo में ऐसे किसी सॉन्ग का यूज कर लेते हैं जो पहले से ही वायरल है, तो आपकी shortsvideo के वायरल होने के चांस भी काफी ज्यादा हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों जब भी हम किसी सॉन्ग का अपनी वीडियो में यूज करते हैं तो हमारी वीडियो पर copyright claim आ जाता है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, मैं इस वीडियो में आपको एक लीगल तरीका बताने वाला हूं। इस तरीके का अगर आप यूज करते हो तो आपकी वीडियो पर कोई भी copyright claim नहीं आने वाला। तो सबसे पहले हम उन कारणों के बारे में जानते हैं जिनकी वजह से हमारी वीडियो पर copyright claim आ जाता है। अगर हम बात करते हैं पहले कारण के बारे में, जब भी आप कोई भी shortsvideo शूट करते हो, आप आउटडोर में कहीं भी कोई भी वीडियो शूट कर रहे हो, उसके बाद उसको एडिट करते हो आप काइनमास्टर के थ्रू या फिर वीएन एप्लीकेशन के थ्रू या किसी भी एडिटिंग एप्लीकेशन के थ्रू, अगर आप वहां पर उसमें कोई भी म्यूजिक ऐड करते हो और उसके बाद उसको यूट्यूब पर अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो पर 101% copyright claim आएगा ही आएगा। तो ऐसे में आपको आगे से याद रखना है, जब भी आप कोई भी वीडियो शूट करो तो उसमें आपको पहले से कोई भी म्यूजिक ऐड नहीं करना है। म्यूजिक आपको किस तरह ऐड करना है, कहां से ऐड करना है, सब कुछ मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों मान लो कोई भी वीडियो शूट कर रहे हैं, वीलॉग हम बना रहे हैं और बैक साइड में कोई डीजे या फिर किसी प्रकार का कोई म्यूजिक चल रहा है, वो हमारी वीडियो में प्रॉपर तरीके से आ जाता है, तो उस सिनेरियो में भी आपके youtube channel पर, आपकी वीडियोज पर copyright claim आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों मान लो आप मार्केट में जा रहे हो और आप एक व्लॉग शूट कर रहे हो, अब मान लो किसी शॉप पर कोई म्यूजिक चल रहा है, इंटेंशनली आपकी वीडियो में वो रिकॉर्ड हो जाता है, आपने जानबूझकर उसको रिकॉर्ड नहीं किया है, तो उस सिचुएशन में आप copyright claim से बच सकते हो। अगर आपकी वीडियो पर copyright claim इस सिचुएशन में आ जाता है तो आप इसके लिए अपील कर सकते हो, इसको रिमूव करा सकते हो। या फिर एक और कारण हो सकता है, मान लो कोई म्यूजिक हमने प्ले किया हुआ है और हम साथ में गुनगुना रहे हैं, उसको हम रिकॉर्ड कर लेते हैं और उसके बाद यूट्यूब पर अपलोड करते हैं तो उसमें भी copyright claim आ सकता है। दोस्तों copyright claim आने के पीछे सबसे बड़ा कारण होता है उस म्यूजिक की कंटेंट आईडी। जब भी कोई म्यूजिक यूट्यूब पर अपलोड किया जाता है तो उसको एक कंटेंट आईडी मिलती है। जब भी हम उस म्यूजिक का अपनी वीडियो में यूज करते हैं तो टेक्नोलॉजी के द्वारा यूट्यूब का जो एल्गोरिथम होता है कंटेंट आईडी से उस म्यूजिक को फाइंड कर लेता है और आपकी वीडियो पर copyright claim आ जाता है। तो आगे से आपको इन तरीकों में से किसी भी तरीके का यूज नहीं करना है अगर आप copyright claim से बचना चाहते हो। दोस्तों अब हम जानते हैं उस तरीके के बारे में जिस तरीके के माध्यम से आप अपने किसी भी वीडियो में किसी भी म्यूजिक का यूज कर सकते हो और आपकी वीडियो पर कोई भी copyright claim नहीं आएगा और ना ही आपके यूट्यूब चैनल पर कोई भी copyright स्ट्राइक आएगा। तो इसके लिए आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है। आप shorts वीडियो को अपलोड करने के लिए या तो वाई टी स्टूडियो का यूज करते होंगे या फिर यूट्यूब एप्लीकेशन का यूज करते होंगे। तो यहाँ पर मैं अभी यूट्यूब एप्लीकेशन का यूज करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप साइड में देख पा रहे हो मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन को। यहाँ पर मैंने यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हो shorts वाले ऑप्शन पर बाय डिफॉल्ट आपको क्लिक मिलेगा। तो यहाँ पर आप सिंपली गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और उस वीडियो को सेलेक्ट कर लीजिए जिस वीडियो को आप अपलोड करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं अभी कोई भी एक वीडियो ले लेता हूं, जैसे कि मैंने इस वीडियो को सेलेक्ट कर लिया है। वीडियो को सेलेक्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक करना है। जैसे आप डन पर क्लिक करोगे यहां पर प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस प्रोसेसिंग को आपको कंप्लीट होने देना है, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। तो यहां पर मैं अभी वेट कर लेता हूं। दोस्तों यहां पर प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुकी है। प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहां पर आपको एक ऐड साउंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐड साउंड पर क्लिक करोगे यहां पर यूट्यूब की म्यूजिक लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी। अब यहां से आप किसी भी म्यूजिक को अपनी वीडियोस में ऐड कर सकते हो। दोस्तों बताना चाहूंगा जो भी shorts क्रिएटर होते हैं उनको 45% टोटल रेवेन्यू मिलता है, जो भी यूट्यूब का 100% रेवेन्यू होता है। यूट्यूब जब 55% अपने पास रखता है उसमें से कुछ पार्ट जिनका भी ये म्यूजिक होता है उनको यूट्यूब के द्वारा दिया जाता है। तो इसलिए अगर आप यहां से किसी भी म्यूजिक का यूज करते हो तो आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज भी होगा और आपकी यूट्यूब से अर्निंग भी हो जाएगी। कभी भी कोई भी दिक्कत आपके यूट्यूब चैनल पर नहीं आने वाली। तो आगे से आपको कोई भी म्यूजिक यूज करना है तो आपको यूट्यूब की म्यूजिक लाइब्रेरी से ही यूज करना है, आपको पहले से कोई भी म्यूजिक ऐड नहीं करना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है सर्च का, सर्च पर क्लिक करके आप किसी भी प्रकार के सॉन्ग को यहां पर सर्च कर सकते हो। मोस्टली सॉन्ग यहां पर आपको मिल जाते हैं। तो इस तरह से आप इस लीगल मेथड का यूज कर कर अपनी वीडियो में किसी भी म्यूजिक को ऐड कर सकते हो और अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर इस प्रकार की इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोज लाते रहते हैं। तो मिलता है दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।